कोडिंग की शुरुआत WAP Institute के साथ। सब्सक्राइब करें WAP Institute यूट्यूब चैनल को।
इस वीडियो में हम HTML और CSS की सहायता से आइकन बार को क्रिएट करना सीखेंगे। यहाँ जो एनिमेशन और इफेक्ट आप देख रहे हो, ये सारी चीज़ें आप स्टेप बाय स्टेप सीखोगे सिर्फ HTML के शब्दों में। और इस वीडियो को पढ़ने के दौरान आप तीन चीज़ों को अच्छी तरह से सीख जाओगे। CSS का फ्लेक्स बड़ा ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, अगर आप ये अच्छी तरह से सीख जाते हो तो आपका कई सारा काम आसान हो जाएगा। आइकन कैसे इस्तेमाल करना है, कई सारा सोर्स मैं आपको आइकन का बताऊंगा जहां से अनलिमिटेड आइकन्स का इस्तेमाल आप अपने वेब एप्लीकेशन में कर पाएंगे। 50 अलग अलग प्रकार के एनिमेशंस को छोटे शब्दों से इंटीग्रेट करना मैं आपको बताऊंगा। जैसे यहाँ पे एक एनिमेशन है, कर्सर ओवर करते ही इस तरह से एनिमेट होता हुआ आपको दिखा। ऐसे ही कई सारे एनिमेशंस के बारे में आपको जानकारी हो जाएंगे अगर आप इस वीडियो को पूरा देखते हो तो। वैसे इस आइकन बार का कॉन्सेप्ट यहाँ से लिया गया है w3schools से, इसलिए इस वीडियो के डिज़ाइन का कॉन्सेप्ट w3schools को जाता है। बस यहाँ पे मैं आपको अपने शब्दों में CSS का न्यू टेक्निक इस्तेमाल करके ये डिज़ाइन करना बताऊंगा और इसमें एनिमेशंस भी मेरे शब्दों में होगा। w3schools में जो इसके लिए कोड है वो पुराने CSS के पैटर्न पे है और ये बड़ा ही सिंपल सा डिज़ाइन है, इसमें एनिमेशंस वगैरह नहीं है। चलिए कोडिंग की शुरुआत करते हैं। कोडिंग करने के लिए HTML CSS आनी चाहिए। वीडियो अभी के अभी लाइक कर दीजिए, कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट जरूर कीजिए। एक HTML पेज को क्रिएट कीजिए और बॉडी के अंदर nav टैग को शुरू करके बंद कीजिए। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आप nav टैग को ही शुरू करो, आप डिव एलिमेंट को भी शुरू कर सकते हो। इसके अंदर एंकर टैग को शुरू करके बंद करेंगे। ऐसा इसलिए क्योंकि आइकन पे क्लिक करने के बाद कुछ खुलना चाहिए, इसलिए एंकर टैग से आइकन को लॉक करेंगे। एंकर टैग पे क्लिक करने के बाद क्या खुलेगा उसका लिंक अभी हमारे पास नहीं है, इसलिए href के वैल्यू में हैश को डिफाइन कर देंगे। अगर आपको वेब एप्लीकेशन के लिए अनलिमिटेड आइकन्स चाहिए तो सर्च कीजिए आइकन्स 8 और फर्स्ट लिंक पे क्लिक कीजिए। यहाँ पे कोई भी आइकन को सर्च कीजिए, जैसे मुझे होम का आइकन चाहिए तो मैंने राइट किया होम। देखिए अनगिनत होम का आइकन आ जाएगा। वैसे ही जो आप सर्च करोगे उससे रिलेटेड कई सारा आइकन आएगा, जो आपको इस्तेमाल करना है आप उस पर क्लिक करो। क्लिक करने के बाद एम्बेड HTML पे आप क्लिक करेंगे। उसके बाद गूगल की सहायता से आप लॉगिन कर लोगे। जब आप लॉगिन कर जाओगे तो फिर से एक बार क्लिक करना होगा और एम्बेड HTML पे क्लिक करेंगे। जरा देखिए आपको IMG का भी कोड दिख जाएगा और एंकर टैग का भी कोड दिख जाएगा। दोनों में से कोई भी कोड आप कॉपी करके पेस्ट कर दोगे तो आइकन आ जाएगा। तो ये पहला सोर्स था आइकन का। दूसरा सोर्स फॉन्ट एवसम, यहाँ से भी आप आइकन को प्राप्त कर सकते हो।
आप सर्च कर लो इस तरह से font awesome C D N enter press कीजिए और जो फर्स्ट लिंक है C D N dot J S का, आप उस पर क्लिक करो। देखिए आपको एक सी डी एन दिख जाएगा all min dot C S S के नाम से। इसके यू आर एल को यहाँ पे क्लिक करके कॉपी कर लेंगे। कॉपी करने के बाद अपने html वाले पेज में आ जाएंगे और लिंक टैग को शुरू करके बंद करेंगे। रिलेशनशिप का वैल्यू डिफाइन कर दीजिए स्टाइल सेट और एच के वैल्यू में डिफाइन कर दीजिए इसे। तो जब ये सी डी एन आपके html पेज में इंसर्ट हो जाएगा तो फिर आप आइकन का इस्तेमाल कर पाएंगे। मुझे एंकर टैग के अंदर आइकन चाहिए तो इसके अंदर आई टैग को आप शुरू करके बंद करेंगे और क्लास का वैल्यू सेट कर देंगे फा फा हाइफन। अब आपको यहाँ पे आइकन का नेम देना है, तो मैंने पहला आइकन का नेम डिफाइन कर दिया कॉपी। यहाँ देखिए कॉपी का आइकन आया। आप कैसे पता करोगे कि क्या नाम राइट करना है आइकन के लिए? जैसे मैंने अपनी मर्जी से कॉपी राइट किया, आपको आइकन का लिस्ट प्राप्त करना होगा, उसके बाद आप अपनी ज़रूरत के आइकन्स का इस्तेमाल कर पाएंगे। यहाँ पे देखिए मैं सर्च करूँगा फॉन्ट एवसम आइकन्स लिस्ट, या आप ऐसे सर्च कर लो font awesome icons cheat sheet, enter press कीजिए। फर्स्ट लिंक पे आप क्लिक करोगे, देखिए ढेर सारा आइकन आया। जो आइकन चाहिए यहाँ से नाम को पढ़ के राइट कर दीजिए। जैसे बैटरी हाफ, ये आइकन हमें चाहिए तो इसका नाम आप कॉपी कर लो और ये दोनों वर्ड कॉमन होगा, बस फा हाइफन के बाद आप ये ऐड कर देंगे बैटरी हाइफन हाफ। तो ऐसा करने से बैटरी हाफ का आइकन आपको दिख जाएगा। तो अनलिमिटेड आइकन है, यहाँ से नाम पढ़ के बस आप वहाँ पे राइट कर दो। तो मैंने कॉपी का आइकन ही सेट किया, कॉपी करके पेस्ट कर दीजिए इस तरह से और आइकन के नेम को चेंज कर दीजिए। अगला आइकन का नेम डिफाइन कर दीजिए एडिट, फिर अगला आइकन का नेम डिफाइन कर दीजिए सर्च। यहाँ जितना भी आइकन का नेम मैंने राइट किया सबको मैंने यहीं से देखकर राइट किया, इसीलिए आप यहीं से हेल्प लोगे आइकन्स के लिए। देखिए रन करने पे ऐसा दिखा आपको आइकन्स। अब इसे डिज़ाइन करेंगे सही से। डिज़ाइन करने के लिए css का इस्तेमाल करेंगे। स्टाइल को शुरू करके बंद कीजिए हेड एलिमेंट के अंदर। पहले बॉडी का बैकग्राउंड कलर वगैरह चेंज कीजिए। बॉडी का बैकग्राउंड कलर चेंज करने के लिए बैकग्राउंड हाइफन कलर प्रॉपर्टी का इस्तेमाल करेंगे और इसका वैल्यू डिफाइन कर देंगे हैश डी डी डी। तो ऐसा करने से बॉडी का बैकग्राउंड कलर चेंज हो जाएगा। अब जो आपका नैव टैग है, देखिए गौर से, ये जो नैव टैग है इसे डिज़ाइन करेंगे। इसका विड्थ अपने ज़रूरत के अनुसार डिफाइन कर दीजिए। मैंने 580 पिक्सल डिफाइन कर दिया। हाइट डिफाइन कर दीजिए 100 पिक्सल। इसका भी बैकग्राउंड कलर आपको कुछ डिफाइन करना है, जैसे E C E two F F, यही बैकग्राउंड कलर देंगे तो सूट कर जाएगा डिज़ाइन। टेस्टिंग कीजिए, देखिए कुछ ऐसा दिखा। हमें इसे मूव करना है, तो इसे मूव करने के लिए आप मार्जिन प्रॉपर्टी का इस्तेमाल करो। मार्जिन का पहला वैल्यू मैंने डिफाइन कर दिया 300 पिक्सल और अगला वैल्यू मैं डिफाइन कर देता हूँ ऑटो।
तो ये टॉप बॉटम के लिए है और ये लेफ़्ट राइट के लिए। अगर मैं रन करूँगा तो देखिए ऊपर में 300 पिक्सल, नीचे में 300 पिक्सल और बाएँ और दाहिने जितना जगह होना चाहिए उसके अकॉर्डिंग ये सेंटर में चला जाए। इसके लिए हम लेफ़्ट और राइट के लिए ऑटो को पास कर देंगे। अब इस आइकन्स पे काम करेंगे तो इस आइकन्स को हमने आई टैग के अंदर रखा है और आई टैग एंकर टैग में बंद है। मैं एंकर टैग को सेलेक्ट करता हूँ यहाँ पे और बॉर्डर का इस्तेमाल करता हूँ। ये टेस्टिंग पर्पस के लिए मैं इसे रिमूव कर दूंगा। मैंने बॉर्डर का वैल्यू डिफाइन कर दिया वन पिक्सल सॉलिड रेड। सबसे पहले मैं चाहता हूँ कि इनके बीच में हॉरिजेंटली समान दूरी अरेंज हो जाए। तो देखिए एंकर टैग के बीच में दूरी चाहिए। ये सारा एंकर टैग है, ये किस कंटेनर के अंदर है, नैव कंटेनर के अंदर। तो जो कंटेनर होगा उसमें हम डिस्प्ले प्रॉपर्टी का इस्तेमाल करेंगे और इसका वैल्यू डिफाइन कर देंगे फ्लेक्स। जरा देखिए क्या हुआ, हाइट ऑटोमेटिक इसका अरेंज हो गया। अगर आप किसी कंटेनर में फ्लेक्स को पास करते हो तो फिर आप उसके अंदर के चाइल्ड एलिमेंट को ईजिली अरेंज कर पाओगे। जैसे नैव के अंदर ये एंकर टैग चाइल्ड होगा तो हम चाइल्ड को आसानी से अरेंज कर पाएंगे। डिस्प्ले फ्लेक्स देने के बाद आप यहाँ पे इस्तेमाल करेंगे जस्टिफाई हाइफन कंटेंट। ये तब आप इस्तेमाल करोगे जब आपको चाइल्ड एलिमेंट को यानी कि एंकर टैग को हॉरिजेंटली अरेंज करना हो। अगर आप डिफाइन कर देते हो सेंटर तो आप देखो इसके अंदर जितना भी एंकर टैग था ये पूरा सेंटर में आ गया, लेकिन सेंटर में नहीं रखना है, हमें समान दूरी चाहिए सबके बीच में। तो ऐसा करने के लिए हम सेंटर की जगह डिफाइन कर देंगे स्पेस हाइफन बिटवीन। तो ऐसे राइट करेंगे स्पेस का स्पेलिंग। देखिए रन करने पे सबके बीच में समान दूरी आ गया। तो ये हॉरिजेंटली हमने इसे किया, वर्टिकली ये सेंटर में चाहिए। तो वर्टिकली सेंटर में रखने के लिए आप अलाइन हाइफन आइटम्स का इस्तेमाल करोगे और इसका वैल्यू सेंटर दे दोगे। तो याद रखिए जस्टिफाई कंटेंट या अलाइन आइटम्स तभी काम करेगा जब आप डिस्प्ले फ्लेक्स का इस्तेमाल करोगे। इसलिए पहले हमने इसे दिया और हॉरिजेंटल के लिए इसे और वर्टिकल के लिए इसे। रन करके टेस्ट कीजिए, देखिए सेंटर में आ गया। अब जरा एंकर टैग में आ जाइए। मैं चाहता हूँ कि जितना विड्थ होना चाहिए ज़रूरत के अनुसार उतना सब में अरेंज हो जाए सभी एंकर टैग में। तो ऐसा करने के लिए फ्लेक्स हाइफन ग्रो इसका इस्तेमाल करेंगे और इसका वैल्यू सेट कर देंगे वन। तो जितना ज़रूरत होगा समान विड्थ की उतना सेट हो जाएगा आपके सभी एंकर टैग में सेट हो गया। अब इस एंकर टैग के अंदर आपका आइकन सेंटर में दिखना चाहिए। तो देखिए गौर से एंकर टैग के अंदर है आई टैग, मतलब हम एंकर टैग में डिस्प्ले फ्लेक्स का इस्तेमाल करें तो ईजिली इसके चाइल्ड एलिमेंट को अरेंज कर पाएंगे। तो ऐसे डिफाइन कर दीजिए डिस्प्ले फ्लेक्स। अब अगर आप यहाँ पे जस्टिफाई हाइफन कंटेंट का इस्तेमाल करते हो और इसका वैल्यू सेट कर देते हो सेंटर, तो देखिए आपने डिस्प्ले फ्लेक्स और जस्टिफाई किस में लगाया एंकर टैग में। तो इसका मतलब ये हो गया कि एंकर टैग के अंदर जो आई टैग है वो आपका सेंटर में जाएगा। टेस्ट कीजिए ज़रा, चला गया सेंटर में। अब इस ए टैग का हाइट फुल करना है हमें।
जो बॉर्डर आप देख रहे हो उस ए टैग का तो ये जो ए टैग है आप इसमें हाइट का वैल्यू डिफाइन कर दो हंड्रेड परसेंट रन कीजिए, फुल हो गया। अब इस आइकन को सेंटर में रखेंगे वर्टिकली, तो हॉरिजेंटल के लिए जस्टिफाई कंटेंट, वर्टिकल के लिए अलाइन हाइफन आइटम्स का इस्तेमाल करेंगे और इसका वैल्यू सेंटर दे देंगे। तो ऐसा करने से देखिए वर्टिकली सेंटर में आया। तो आप देख रहे हो फ्लेक्स कितना इंटरेस्टिंग है, आपको ना ही मार्जिन पैडिंग इस्तेमाल करना पड़ा और वर्टिकली अरेंज हो गया सेंटर में। ज़रा फॉन्ट साइज बढ़ाइए ताकि आइकन का भी साइज बढ़ जाए। मैंने फॉन्ट साइज सेट कर दिया 50 पिक्सल। सभी फॉन्ट का कलर चेंज कर दीजिए seven B three D F seven. Border की आवश्यकता नहीं है, टेस्टिंग हो गया, बॉर्डर को आप रिमूव कर दो। जरा देखिए कुछ ऐसा दिखा। अब हम इस पे कर्सर ओवर करेंगे तो एंकर टैग का बैकग्राउंड कलर चेंज होना चाहिए। तो एंकर टैग पे कर्सर ओवर करने पे चेंज होना चाहिए, इसलिए आप एंकर टैग में ओवर pseudo class का इस्तेमाल करेंगे और बैकग्राउंड हाइफन कलर प्रॉपर्टी का इस्तेमाल करेंगे। इसका वैल्यू डिफाइन कर दीजिए व्हाइट। अगर आप रन करके कर्सर ओवर करोगे तो व्हाइट हुआ, लेकिन ये काफ़ी फास्ट हुआ, थोड़ा सा स्मूथली आना चाहिए। तो स्मूथली ये आए, इसके लिए हम ट्रांजिशन प्रॉपर्टी का इस्तेमाल करेंगे और टाइमिंग डिफाइन कर दीजिए 0.5 सेकेंड। तो ऐसा करने से बैकग्राउंड कलर थोड़ा सा स्मूथली आपको दिखेगा। अब एनिमेशन को इंटीग्रेट करना सीखिए कि आइकन में एनिमेशन कैसे इंटीग्रेट होगा। जब भी आपको एनिमेशन इंटीग्रेट करना हो तो उसके लिए बड़ा ही पॉपुलर लाइब्रेरी है animate.css। सर्च कीजिए और फर्स्ट लिंक पे क्लिक कीजिए। देखिए अनगिनत एनिमेशंस है, बस छोटे से वर्ड से आप एनिमेशंस को ऐड कर पाओगे। यहाँ एनिमेशन का नेम है, आप जिस पे क्लिक करोगे वैसा एनिमेशन आपको दिख जाएगा। इसका इस्तेमाल करने के लिए हमें इसका CDN प्राप्त करना होगा। तो नीचे आएंगे तो आपको इस तरह से लिंक टैग दिखेगा, कॉपी कर लीजिए इसे। कॉपी करने के बाद अपने हेड एलिमेंट में आप पेस्ट कर दो। अब आप इजीली एनिमेशन दे पाओगे। मुझे एनिमेशन तब देना है जब मैं एंकर टैग पे कर्सर ओवर करूँ। तो देखिए एंकर टैग पे कर्सर ओवर करते ही हमने कोड यहाँ किया। अगर इसके अंदर हम एनिमेशन दे देंगे तो एंकर टैग में एनिमेशन चला जाएगा, लेकिन एंकर टैग पे जब हम कर्सर ओवर करेंगे तो हमें आई टैग में एनिमेशन चाहिए। तो आप इस तरह से इस बार डिफाइन करोगे anchor tag over pseudo class I tag. इसका सिंपल सा मतलब हो गया कि अब आप एंकर टैग पे कर्सर ओवर करोगे तो बदलाव आपको आई टैग में दिखेगा। एनिमेशन देना, इसीलिए हम एनिमेशन प्रॉपर्टी का इस्तेमाल करेंगे। इसका नाम डिफाइन करना है आपको यहाँ से देखकर जो आपको चाहिए। जैसे अगर आपको ये चाहिए, स्विंग चाहिए, तो इसका नाम देख लीजिए। जैसे स्विंग चाहिए तो हम ये स्विंग वाला नाम ऐसे राइट करेंगे, एनिमेट नहीं राइट करेंगे, सिर्फ ऐसे देंगे स्विंग। मतलब जो यहाँ लिखा हुआ है, जैसे कि हार्ट बीट रिटर्न है तो यहाँ राइट कर देंगे हार्ट बीट।
सेमी कॉलन से सेपरेट कीजिए। ड्यूरेशन देना कंपलसरी है, इसीलिए आप एनिमेशन हाइफन ड्यूरेशन प्रॉपर्टी का ऐसे इस्तेमाल करोगे और टाइमिंग डिफाइन कर दीजिए वन सेकेंड। तो एंकर टैग पे कर्सर ओवर करेंगे तो आई टैग में एनिमेशन आएगा, यानी कि आइकन में। टेस्ट कीजिए, देखिए आया एनिमेशन। ओके, तो नाम वहाँ से देखकर आप राइट कर लो। तो ये तो था कि कर्सर ओवर करने पे इफेक्ट आया। आप चाहते हो कि पेज ओपन हो और एनिमेशन शुरू हो जाए ऑटोमेटिकली, तो ऐसा कैसे होगा समझिए। इसी पेज में आएंगे, सबसे नीचे आपको क्लास दिखेगा। देखिए ये क्लास का कोड कॉपी कर लीजिए। कॉपी करने के बाद जिसे भी आप पेज लोड होते ही एनिमेट करना चाहते हो, जैसे मैं नैव टैग को चाहता हूँ तो इसमें मैं इसे पेस्ट कर दूंगा। जैसे यहाँ पे बाउंस पहले से रिटर्न है, आप इसे मिटाकर कोई और नाम दे दो। तो यहीं पे आइए, ढेर सारा नाम है तो इसे मिटा देंगे और ऐसे राइट कर देंगे जूम इन। तो ऐसा करने से पेज लोड होते ही आपका जो नैव टैग है वो एनिमेट करेगा। देखिए मैंने पेज को रिलोड किया, आया एनिमेशन। कर्सर ओवर करेंगे तो इस पर अपना काम करेगा। नेक्स्ट वीडियो और भी इंटरेस्टिंग होगा, ज़रूर देखिए, लाइक ज़रूर कीजिए, कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट ज़रूर कीजिए। Wap Institute की प्रीमियम ऑनलाइन क्लासेस चलती है software engineering की, जहां से website, mobile application, cyber security, cloud computing हर चीज़ आप सीख पाओगे। बस एक बार विजिट कीजिए Wap Institute डॉट कॉम पे। बेहतर जानकारी के लिए हमारे सेल्स टीम को कॉल करें। चैनल सब्सक्राइब अब तक आपने नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को अभी हिट करें। Wap Institute के वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद।